नमस्कार स्वागत आप सभी का न्यूज रूम पोस्ट में गुम है किसी के प्यार में से मशुहूर हुई एश्वरिया सर्मा विवादित रियाइलिटी शो बिग बॉज सीजन 17 से बाहर हो चुकी है शो में शो से बाहर आने के बाद से ही एश्वरिया विकी जैन और अंकिता लोकंडे के साथ अपने लडाई को लेकर काफी चर्चा में थी जब वो शो में थी अब शो से उनका पता कट हो गया है और इसकी वएसे इशा मालवी इसकी वज़े जो वो बाहर आई है इसके पीछे का कारण सबसे महतपूर कारण थी इशा मालवी बिग बॉस से मिले अधिकार का इस्तमाल करते वे ईशा मालवी ने एश्वरे शर्मा को शो से बाहर फैक दिया ईशा को रूल ब्रिक के आधार पर अंकिता, अनुराग दोभाल और एश्वरे में से किसी एक को एविक्ट करना था और ईशा ने अनबन के चलते एश्वरे को बाहर किया, उन्होंने कहा कि जिनके साथ उनकी घर में नहीं बनती है, वो उसे एविक्ट करना चाहती ईशा के फैसले का नील भट और रिंकु धवन ने पुरजोर विरोध किया बिग बाहर 17 से एविक्ट होने के बाद से ही ऐश्वरे शर्मा का एक बाद एक वीडियो सोस्यल मीडिया पर तेजी से वारेल हो रहा है और एक वीडियो जो वारेल हो रहा उसमें उन्होंने एविक्षन के बाद कहा है जिसमें वीडियो में एश्वेरे ने कहा कि अच्छानक बिग बॉस ने बोला कि आप के लिए दरवाजे खुल गया है एक्ट्रिस ने बताया कि इसके बाद वह बहुत शौक में रह गई थी एश्वेरे ने आगे कहा कि मेरे मन में ऐसा ख्याल नहीं आया कि यार तू इतना अच्छा कर रही है मैं नहीं कर रही हूँ मुझे नहीं मिला इस वीडियो को देखकर एक यूजर ने कहा सबसे सैटिसफाइड एविक्शन है एक ने कहा दिमाग का दही कर दिया नील का सही हुआ इसके साथ एक और यूजर ने लिखा कि अब नील अपनी गेम खेल पाएगा नहीं तो बेबी बाबू करते रहते थे एक ने कहा थैंक ग अब्रो कि लेग्टरे ने उसरु पुस्त